यार, अगर आप लोग हमारी वीडियोस देखते हो तो आपको पता ही होगा कि हमारा जो पागलपन है credit cards के प्रति वो कितना है। अभी तक हम लोग लगभग 10 से 15 वीडियोस बना चुके हैं credit cards के ऊपर। फिर भी हमें कमेंट्स में यही सुनने को मिलता है कि कंपनीज का कोई भरोसा नहीं है, अभी तो ये रिवॉर्ड पॉइंट्स और कैशबैक्स दे रही है, लेकिन देखना आगे आने वाले समय ये कस्टमर्स को कैसे लूटते हैं। और कुछ लोग तो ऐसे भी बोल रहे हैं कि क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल ही नहीं करना चाहिए वरना बर्बाद हो जाओगे। तो ये सब कमेंट्स पढ़ने के बाद मुझे लगता है कि जो व्यूअर्स है उनकी समझ credit cards के प्रति थोड़ी सी कम है, और इसलिए आज की इस वीडियो में मैं एक कदम पीछे आके आपको ये समझाऊंगा कि credit cards काम कैसे करते हैं और क्यों क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल करना एक सबसे बेहतरीन ऑप्शन है डेबिट कार्ड, यूपीआई या फिर कैश से। और अंत में यह भी बताऊंगा कि कौन-कौन से credit cards beginners के लिए अच्छे हैं। यार, अगर आपके पास life time free credit card है और आप अपना बिल समय पर दे रहे हो तब तो आपको कुछ भी पैसे नहीं लग रहा है और फिर भी आपको कैशबैक, रिवॉर्ड्स और 45 दिन के लिए आपको कैश इस्तेमाल करने को मिल रहा है। लेकिन सवाल यह आता है कि इतने मुनाफे आपको दे कौन रहा है और ये सब पैसे आपको दे कौन रहा है। तो इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आपको नए घर में शिफ्ट होना है और आपको एक फर्नीचर लेना है। अब आप जाते हो एक फर्नीचर शॉप में और वहां पर कार्ड स्वाइप करते हो। अब जैसे आप सौ रुपए की ट्रांजैक्शन करोगे तो उस सौ रुपए में से बैंक एक से डेढ़ रुपए काट लेगी और बचे हुए मान लीजिए निन्यानवे रुपए वो फर्नीचर शॉप वाले को भेज देगी। अब ये जो एक से डेढ़ रुपए कट हुआ इसको मर्चेंट डिस्काउंट रेट या फिर आसान शब्दों में ट्रांजैक्शन फीस बोला जाता है। अब ये एक से डेढ़ रुपए की जो फीस है वो तीन लोगों में बांटी जाएगी। सबसे पहला जिस बैंक का कार्ड है, दूसरा जो पेमेंट नेटवर्क है जैसे कि वीजा, मास्टर कार्ड, जिस भी नेटवर्क का कार्ड है उनमें, और तीसरा जिस बैंक ने कार्ड मशीन दी है। अब ये जो एक से डेढ़ रुपए की फीस है वो आपकी पॉकेट से नहीं जाएंगे, वो जाएंगे फर्नीचर वाले के पॉकेट से। अब आप लोग सोचोगे कि उसको क्या पड़ी है, वो क्यों फीस देगा? तो आसान शब्दों में ये फीस दे के उसको बिजनेस मिल रहा है और जब उसको बिजनेस मिलेगा तो उसमें से वो ट्रांजैक्शन फीस दे देता है। और आपको भी क्रेडिट कार्ड स्वाइप करके काफी सारे बेनिफिट्स मिल जाते हैं, जैसे कि 45 दिन के लिए आपको ब्याज मुक्त कर्जा मिल जाता है, कैशबैक मिलता है, रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलते हैं, उसके बाद credit score भी आपका इंक्रीज हो जाता है। तो इतने सारे बेनिफिट्स आपको एकदम मुफ्त में मिल जाते हैं। तो इस वाले केस में आपके रिवॉर्ड्स का खर्चा फर्नीचर वाला उठा रहा है। अब ये जो रिवॉर्ड्स और बेनिफिट्स होते हैं ये दो पार्टीज ऑफर करती है। सबसे पहले जिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है और दूसरा जो पेमेंट नेटवर्क है यानी कि वीजा है या फिर मास्टर कार्ड है। तो अब आपको क्रेडिट कार्ड का बिजनेस मॉडल समझ में आ गया होगा। तो अब देखते हैं कि beginners के लिए कौन-कौन से credit cards सबसे बढ़िया है। अब इसको हम लोग दो पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं, जिनका सिविल स्कोर नहीं है या फिर खराब है और जिनका सिविल स्कोर ठीक ठाक है। तो सबसे पहले बात करेंगे जिनका सिविल स्कोर नहीं है या फिर खराब है। अब जिनका सिविल स्कोर नहीं है उनको घुमा फेरा के बाद एफडी बैक क्रेडिट कार्ड के ऊपर ही आ जाती है। लेकिन अच्छी खबर यह है कि आप 5 से 10 हजार की एफडी कर सकते हो और उसके लिए सबसे बेहतरीन कार्ड है वन कार्ड क्रेडिट कार्ड। अब इसके अंदर आप 5 से 10 हजार की एफडी कर सकते हो और आपको 110% तक की लिमिट एंजॉय करने को मिल जाती है। और इसके और भी कई मुनाफे जिसके ऊपर हमने एक डिटेल में वीडियो बनाया है। अगर आप देखना चाहते हो तो ऊपर आपको आई बटन दिख रहा होगा, वहां पर आप क्लिक करके देख सकते हो या फिर आप हमारे चैनल पर जाके भी देख सकते हो। अब हमारी दूसरी सलाह है Kotak 811 dream different credit card.
अगर आपका पहले से कोटक बैंक में अकाउंट है तो आप मिनिमम पाँच हज़ार की एफडी कर सकते हो, नहीं तो आपको नौ हज़ार की करवानी पड़ेगी। और इसमें आप अपने एफडी अमाउंट के नब्बे प्रतिशत तक के credit लिमिट को इस्तेमाल कर पाओगे। अब हमारी तीसरी सलाह है आईडीएफसी का वाव क्रेडिट कार्ड। इसमें आपको पाँच हज़ार की एफडी करवानी पड़ेगी और आप अपने एफडी की सौ प्रतिशत तक की credit लिमिट इस्तेमाल कर पाओगे। अब बात करेंगे उन लोगों के बारे में जिनका सिविल स्कोर ठीक ठाक है। तो हमारी पहली सलाह रहेगी एसबीआई का कैशबैक क्रेडिट कार्ड। अब इस कार्ड के अंदर आपको सारे ऑनलाइन खर्चों के ऊपर पांच प्रतिशत तक का कैशबैक देखने को मिल जाता है। हालांकि अभी अभी इसमें थोड़ा सा डीवैल्यूएशन हुआ है, लेकिन फिर भी बिगिनर्स के लिए ये काफी अच्छा कार्ड है। अब हमारी अगली सलाह है अमेजॉन पे आईसीआईसीआई क्रेडिट कार्ड। अब एसबीआई कैशबैक की तरह ही इसमें भी आपको पांच प्रतिशत का कैशबैक देखने को मिल जाता है अपने सारे अमेजॉन पर किए गए खर्चे के ऊपर, और उसी के साथ साथ आपको ये लाइफ टाइम फ्री भी मिल जाता है। अब हमारी आखिरी सलाह है एक्सिस माइजोन क्रेडिट कार्ड। अब इसके तो काफी सारे मुनाफे हैं। स्विगी पर आपको काफी सारा डिस्काउंट मिल जाता है, मूवी टिकट्स पर आपको एक पर एक मूवी टिकट फ्री मिल जाता है, लाउंज एक्सेस मुफ्त में मिल जाता है और टेम्परली ये कार्ड फ्री में भी मिल रहा है, तो इसको लेने का भी आप सोच सकते हो। तो ये थे हमारे कुछ best credit card for beginners के रिकमेंडेशंस। अगर आपको इनसे भी कोई बेहतर कार्ड पता है तो हमें कमेंट्स में जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना।